रेलवे मंत्रालय ने पूरे भारत में रेलवे स्टेशन के आधुनिकीकरण के लिए अमृत भारत स्टेशन योजना नामक एक नई योजना शुरू की है और आने वाले दिनों में रेलवे स्टेशनों में मौजूद सुविधाओं के उन्नयन और प्रतिस्थापन के साथ साथ नई आधुनिक सुविधाओं का लाभ मिलेगी तथा इन स्टेशनों का कायाकल्प भी होगा, ऐसी जानकारी रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव द्वारा दी गई है। इस योजना के अंतर्गत दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे nagpur मंडल के तहत Itwari, Kamthi, Bhandara road, Tumsar road, Gondia, Amgaon, Dongargarh, Rajnandgaon, Warsa, Chanda fort, Balaghat, Nainpur, Mandla fort, Seoni एवं छिंदवाड़ा के कुल 15 स्टेशनों का चयन किया गया है और अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत क्षेत्र के प्रतिनिधियों, सामाजिक संगठनों और आमजन की मांगों को ध्यान में रखकर तैयार मास्टर प्लान में उक्त 15 रेलवे स्टेशनों में उपलब्ध यात्री सुविधाओं को और अधिक बेहतर तथा आधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित बनाने हेतु विकास व निर्माण कार्यों को चरणबद्ध तरीके से किया जाएगा।
देखिए, जैसे कि आपको विदित है, लोकसभा में माननीय फाइनेंस मिनिस्टर मैडम ने बजट पेश किया, उसमें रेल बजट भी का भी प्रावधान है। और इस साल जैसा कि प्रधानमंत्री जी का एक इच्छा है कि इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत जोर दिया जाए, इसलिए रेलवे को अब पिछले सभी वर्षों से सबसे अधिक व्यय 2.41 लाख करोड़ का पैसा जो है वो रेलवे को आवंटित किया गया है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए ज़रूरी है और देश की प्रगति के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है। इस रेलवे बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा तीन चार और महत्वपूर्ण बातें जो कही गई हैं वो एक है वंदे भारत। वंदे भारत ट्रेन जैसा आपको विदित है कि हम लगभग हर महीने तीन, दो या तीन वंदे भारत ट्रेन का इनॉग्रेशन करते हैं। अभी इसका प्रोडक्शन जो है लगभग सात ट्रेनें पर वीक के हिसाब से होता है। अब आगे चल के तीन और जगहों पर इसका प्रोडक्शन होगा, जिससे कि इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी लगभग तीन से चार वंदे भारत पर वीक की हो जाएगी। तो इससे प्रोलिफरेशन जो वंदे भारत का वो काफ़ी अच्छा होगा।
स्टेशनों पर सौंदर्यीकरण युक्त व आकर्षक प्रवेश द्वार के साथ यात्रियों की प्रतीक्षा हेतु पर्याप्त जगह सुविधा, waiting room, platform, retiring room आदि में मौजूद फर्नीचर की आवश्यकता अनुसार इसे अधिक आरामदायक व टिकाऊ बनाने के लिए फर्नीचर को बदलना, वेटिंग रूम का विस्तार, दिव्यांगजनों के लिए सभी श्रेणियों के स्टेशनों पर पर्याप्त संख्या में शौचालय, उच्च स्तरीय प्लेटफॉर्म व लंबे प्लेटफॉर्म का निर्माण, उच्चतम गुणवत्ता साइन बोर्ड, नेट की 5G कनेक्टिविटी, स्टेशन रोड चौड़ीकरण व सुविधायुक्त पैदल मार्ग, पार्किंग, आधुनिक सुविधा, बेहतर प्रकाश और शुद्ध पेयजल की व्यवस्था, आरामदायक कुर्सियां और वेटिंग रूम का निर्माण, दिव्यांगों के लिए विशेष सुविधा आदि कार्यों को शामिल किया गया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.